गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो धनु से मीन के लिए 18 से सॉरी 12 से 18 फरवरी तक के साप्ताहिक राशिफल के बारे में है। कैसा रहेगा धनु से लेकर मीन तक तक का आने वाला सप्ताह? मेरा साप्ताहिक राशिफल चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ भागते हैं, आ, करीबन सवा दो दिन के आसपास में अपना राशि परिवर्तन कर लेते हैं। इसलिए बहुत स्वाभाविक है कि पूरे हफ्ते में अलग अलग भावों में जाएंगे, अलग अलग राशियों में जाएंगे, अलग अलग ग्रहों के साथ युति योग दृष्टि संबंध बनाएंगे। तो इन सब चीज़ों का क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है, यही आधार मेरे साप्ताहिक राशिफल का होता है। यदि आपको अपनी लग्न राशि कंफर्म है तो वहीं से देखिएगा, ज़्यादा सटीकता बैठेगी। जिनको नहीं कंफर्म अपनी लग्न राशि, वो अपनी चंद्र राशि से भी अवश्य देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण साप्ताहिक राशिफल का धनु के साथ। शुरुआत करते हैं धनु के साथ। आपके लिए चंद्रमा आपके चौथे भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे 12 तारीख को सुबह 9-10 बजे के आसपास, और 14 तारीख सुबह के 11 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का चौथे घर में आना थोड़ा मिला जुला प्रभाव देता है। कारको भावनाशय दोष उत्पन्न करता है तो मानसिक सेहत पर प्रभाव पड़ेगा, माता जी की सेहत पर प्रभाव पड़ेगा। और क्योंकि चंद्रमा आपके लिए अष्टमेश हैं, उनका चौथे भाव में आना फैमिली लाइफ पर भी एक नेगेटिव प्रभाव डाल सकता है, मेंटल लाइफ पर भी। और ये भी कंफर्म कर रहा है कि माता जी की सेहत थोड़ी सी बिगड़ सकती है। यहाँ पर ग्रहण दोष भी लग रहा है, इसलिए ये जो नकारात्मकता है चंद्रमा की, उसको और ये चीज़ बढ़ा देती है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जैसे मैंने कहा ये भाव जो है वो खुशियों का होता है, ये भाव इमोशंस का होता है। चंद्रमा खुद इमोशंस के कारक हैं, ग्रहण में है और अष्टमेश भी है, यानी कि पर्सनल लाइफ, इमोशनल लाइफ थोड़ी उथल पुथल भरी रहने वाली है हफ्ते के शुरुआती दो दिन में। जितना स्ट्रेस कम ले सकते हैं उतना स्ट्रेस कम लीजिएगा। खैर स्ट्रेस तो आजकल के जीवन में होता ही है, एक तरह का हमारा जीवन का हिस्सा ही बन चुका है। तो आज के टाइम में स्ट्रेस मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो स्ट्रेस मैनेज करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जहाँ तक नवामसा की बात है, जीवन में थोड़ा सा उथल पुथल दिख रहा है, पर्सनल प्रोफेशनल दोनों ही जगह पर। दशांशा के अनुसार कार्यक्षेत्र बिजनेस दोनों में ही थोड़ा सा बर्डन ज़्यादा रहेगा, काम ज़्यादा रहेगा, लेकिन काम का फल उतना नहीं मिलेगा। लव लाइफ ठीक है, आ, कोई प्रॉब्लम बड़ी नहीं दिख रही। आ, कोई बातचीत करना चाहते थे उस बातचीत को यहाँ पर किया जा सकता है। वैवाहिक जीवन, गलतियाँ मत ढूंढिएगा, पिकी मत होइएगा, कहीं ना कहीं आरोपीकरण मत कीजिएगा, बुरा प्रभाव पड़ेगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा दिख रहा है। आ, सेहत के अनुसार आपको कफ रोग, चेस्ट की कोई प्रॉब्लम, खांसी आदि की प्रॉब्लम और लोअर बैक में दर्द ये ज़्यादा तंग करेगा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका बारहवां स्थान बली है, तो बता रहा है कि हफ्ते का शुरुआती भाग आनंदमय तो आपके लिए नहीं जाने वाला, काफ़ी मानसिक वेदना के साथ हफ्ते का शुरुआती भाग स्टार्ट होगा।
चौदह फरवरी सुबह के करीबन ग्यारह बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पंचम भाव में आ जाएंगे और सोलह तारीख दिन के तीन बजे तक यहीं पर रहेंगे। सूर्य भी कहीं ना कहीं तेरह तारीख को ऑलरेडी राशि परिवर्तन कर चुके होंगे। तो चंद्रमा का पंचम में आना अच्छा प्रभाव देता है। आ, क्योंकि अष्टमेश है तो वो अपनी अनिश्चितता तो लेकर आएंगे ही, लेकिन फिर भी चंद्रमा पंचम में एक अच्छा प्रभाव दिखाते हैं, क्रिएटिविटी रहती है। गुरु के साथ है तो एक तरह से गजकेसरी योग भी बना, क्योंकि एक दूसरे से केंद्र में है, साथ में ही बैठे हैं। और गुरु क्योंकि लग्नेश है और गुरु क्योंकि चौथे घर के स्वामी हैं, दो केंद्र भाव के स्वामी हैं, तो ये बता रहा है कि जो हफ्ते की शुरुआत में एक उथल पुथल personal life, professional life, family life में आई थी, उसमें बहुत हद तक कमी आएगी। <clears throat> यहाँ से मंगल की दृष्टि भी है और मंगल धन स्थान में है और मंगल आपके लिए कहीं ना कहीं पंचम भाव के खुद स्वामी भी हैं, तो ये भी बता रहा है कि कहीं ना कहीं धन के हिसाब से चीज़ें अचानक से आपके फेवर में जा सकती हैं। लेकिन हाँ, क्योंकि मंगल अष्ट बारहवें घर के स्वामी भी हैं तो थोड़े खर्चे यहाँ पे भी बढ़ेंगे। आ, ऐसे खर्चे हो सकते हैं जिनके लिए आप तैयार नहीं थे, तो उससे थोड़ा बच के रहेगा। चंद्र और गुरु की युति कहीं ना कहीं ओवर थिंकिंग करवाती है और जब पंचम में, लग्न में, चौथे में ये होता है तो ज़्यादा ओवर थिंकिंग होती है। तो यहाँ पर आपको ओवर थिंकिंग से बचना है। शनि की दृष्टि विषयोग बना रही है, रिलेशनशिप में थोड़ी सी कहासुनी हो सकती है। नवामसा के अनुसार स्टेबिलिटी थोड़ी सी आएगी जीवन में। दशांशा कार्यक्षेत्र में मन नहीं लगेगा, समय तो ठीक है। लव लाइफ मन भटकेगा थोड़ा सा। वैवाहिक जीवन ठीक है, कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं दिख रही। स्टूडेंट्स थोड़ा सा अपने मेंटल और फिजिकल हेल्थ पर यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अपने आप को ओवर बर्डन मत कीजिएगा। सेहत के अनुसार पेट के रोग और लोअर बॉडी में कोई इन्फेक्शन या कोई प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक में बारहवां स्थान पुनः आपका बली है, क्योंकि चंद्रमा पंचम में है, बारहवां स्थान बली है। जो बच्चे विदेश में स्टडीज़ के लिए ट्राई कर रहे थे उनके लिए समय अच्छा रहेगा, चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। सोलह तारीख दिन के तीन बजे के आसपास चंद्रमा पुनः अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके छठे भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का <clears throat> छठे घर में आना कहीं ना कहीं मिला जुला प्रभाव देता है। अब क्योंकि विपरीत राजयोग बना रहे हैं, मैं बता चुका हूं कि चंद्रमा का विपरीत राजयोग कोई बहुत स्ट्रांग नहीं होता, फिर भी आ, कोई छोटा मोटा आपका अटका हुआ कार्य था वो पूर्ण हो जाएगा। यहाँ पे क्योंकि चंद्रमा उच्च के हो रहे हैं तो थोड़ी सी उनके अंदर एक स्ट्रेंथ है और छठा भाव कंपटीशन का है, छठा भाव कहीं ना कहीं लीगल कार्यों का है, तो कंपटीशन में सफलता मिलेगी, लीगल कार्यों में सफलता मिलेगी, कॉन्फिडेंस थोड़ा सा वापस आएगा और ये जो समय है ये जीवन को आपके आगे लेकर जाएगा। तो हफ्ते का अंतिम भाग भी कहीं ना कहीं अच्छा ही दिख रहा है, लेकिन थोड़ी व्यर्थ की चिंताएं अवश्य यहाँ पर आपको तंग कर सकती हैं। नवामसा के हिसाब से चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा, आसपास क्या चल रहा है। दशांशा के अनुसार कार्यक्षेत्र में थोड़ा सा लेजीनेस दिख रहा है, समय बहुत अच्छा है लेकिन अगर चीज़ों को लेड बैक होकर छोड़ना शुरू कर दिया तो यहाँ पर उल्टा प्रभाव भी पड़ सकता है। बिजनेस में भी स्पेशली ज़्यादा कहूँगा कि बिजनेस में लेजीनेस आपकी तरफ से ज़्यादा दिख रहा है यहाँ पर।
लव लाइफ कम बोलेंगे तो सब ठीक रहेगा, ज़्यादा बोलेंगे तो सब खराब हो सकता है। वैवाहिक जीवन अच्छा है, अगर कोई प्रॉब्लम चल रही थी या एक दूसरे को कुछ समझा नहीं पा रहे थे तो ये वो समय है जब एक दूसरे को समझा पाएंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, समय बहुत अच्छा है। कंपटीशन के लिए जैसा मैंने कहा ऑलरेडी अच्छा समय है, लेकिन अपनी ऊर्जा को नियंत्रित रखिएगा, जल्दबाजी में यहाँ पर अपना नुकसान करा देंगे। आ, सेहत के अनुसार पेट के रोग और स्लीप डिसऑर्डर, सर्वाष्टक में पुनः बारहवां स्थान बली है। कुछ अटक अटका हुआ कार्य आपका यहाँ पर बनता हुआ अवश्य दिख रहा है। उपाय के स्वरूप में शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। चलते हैं मकर की तरफ यानी कि Capricorn की तरफ। आपके लिए चंद्रमा बारह तारीख को आपके तीसरे भाव में यानी कि मीन में प्रवेश कर जाएंगे सुबह नौ दस बजे के आसपास, और <clears throat> चौदह तारीख सुबह के ग्यारह बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना अच्छा होता है आपके लिए। चंद्रमा क्योंकि सप्तम भाव के स्वामी हैं, अपने से नवम में तीसरे भाव में बैठे हैं, यानी कि बिजनेस में विशेष लाभ हो सकता है। तीसरे घर के चंद्रमा गति प्रदान करते हैं जीवन को, और तीसरे घर के चंद्रमा कहीं ना कहीं साहस भी देते हैं। राहु भी तीसरे घर में अच्छा प्रभाव देते हैं, लेकिन इन दोनों की जोड़ी तीसरे घर में कभी-कभी नकारात्मक प्रभाव दे सकती है। किस प्रकार का, कि थोड़ा कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम, दूसरा दुस्साहस यानी कि ओवर कॉन्फिडेंस, साहस कभी-कभी ज़्यादा हो जाता है और वो आपको एक गलत तरीके या गलत जगह पर लेकर जा सकता है। तो थोड़ा अपने साहस को कंट्रोल रखिएगा। ओवर कॉन्फिडेंस होना यहाँ पर किसी भी चीज़ की अति यहाँ पर आपको तंग करेगी। ज़्यादा बोलना, ओवर कॉन्फिडेंस, ओवर एनर्जी, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर तंग कर सकती है। तो थोड़ा सा ध्यान देंगे तो अच्छा है, अन्यथा जीवन यहाँ पर आगे अवश्य बढ़ता हुआ दिख रहा है। नवामसा कुंडली बता रही है कि कुछ पुरानी गलतियां दोहरा सकते हैं। दशांशा कुंडली बता रही है कार्य क्षेत्र में झगड़े हो सकते हैं, बिजनेस भी करते हैं तो पार्टनर से कुछ बहस हो सकती है। लव लाइफ ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा कम बोलिएगा, जितना चीज़ों को सरल रखेंगे उतना अच्छा है, कम बोलेंगे अच्छा है। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा दिख रहा है। सेहत के अनुसार आपको जोड़ों का दर्द और इन्फेक्शन तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में लाभ स्थान बली है, तो कोई इच्छा अवश्य आपकी यहाँ पर पूरी हो सकती है। <clears throat> चौदह तारीख दिन के करीबन ग्यारह बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके चौथे भाव में आ जाएंगे। आ, और पंद्रह सॉरी सोलह फरवरी सुबह दिन के करीबन तीन बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। तेरह तारीख को सूर्य भी आपके दूसरे भाव में आ गए होंगे। <clears throat> तो चंद्रमा चौथे घर में है और चौथे घर के चंद्रमा कारको भावनाशय दोष उत्पन्न करते हैं। चंद्रमा गुरु के साथ हैं तो ये गज केसरी योग अवश्य बन रहा है। और बृहस्पति आपके लिए केंद्र भाव में जब बैठे हैं तो स्थिरता तो अवश्य देते हैं, लेकिन चंद्रमा जो कारको भावनाशय उत्पन्न करते हैं और बृहस्पति बारहवें घर के स्वामी हैं, यानी कि घर में खर्चा बढ़ेगा। घर के किसी सदस्य के कारण या घर में कोई प्रॉब्लम के कारण यहाँ पर खर्चा अचानक से हो सकता है। कारको भावनाशय दोष कहीं ना कहीं मेंटल स्टेट पर थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव डालता है और माता जी की सेहत भी अचानक से खराब कर सकता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बृहस्पति बारहवें घर के स्वामी है। ये बता रहा है कि ऑलरेडी कोई व्यक्ति किसी डिजीज़ के थ्रू जा रहा है, उनके लिए यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। चंद्रमा क्योंकि एक केंद्र के स्वामी है तो राजयोग अवश्य बना रहे, लेकिन कारको भावनाशय दोष बारहवें घर का लेना देना यानी कि गुरु का लेना देना यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आपके लिए क्रिएट कर सकता है। शनि की दृष्टि विषयोग बनाएगी और मंगल भी क्योंकि दृष्टि कर रहे होंगे और मंगल उच्च के हैं, लेकिन शनि जो आपके लग्नेश है उनके लिए बहुत अच्छे ग्रह नहीं है, इसलिए हफ्ते का मध्य भाग कहीं ना कहीं थोड़ी पर्सनल लाइफ में, इमोशनल लाइफ में उथल पुथल लेकर आ सकता है। नवामसा के अनुसार कंफ्यूजन और मानसिक वेदना बहुत रहेगी। दशांशा, जो लोग नई जॉब ढूंढ रहे थे या कुछ चेंज लाना चाह रहे थे उनके लिए अच्छा समय है। लव लाइफ में सब कुछ ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है सच। वैवाहिक जीवन भी सब ठीक ही है, यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं दिख रही। बस कंपैरिजन मत कीजिएगा कि वो ये कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं, ये किया तो प्रॉब्लम होगी। स्टूडेंट्स के कुछ कार्य अटक सकते हैं। सेहत के अनुसार कफ रोग, खांसी के रोग, इन्फेक्शंस, इन्फ्लेमेशन ये तंग कर सकता है। सर्वाष्टक में लाभ स्थान बली है। जो लोग प्रॉपर्टी खरीदने का बारे में सोच रहे थे उनके लिए समय कहीं ना कहीं बहुत अच्छा, बहुत विशेष रहने वाला है। 16 फरवरी दिन के तीन बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके पंचम भाव में आ जाएंगे, फिफ्थ हाउस में, वृषभ राशि में। सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का पंचम भाव में आना अच्छा होता है यहाँ पे, क्योंकि एक केंद्र के स्वामी है, केंद्र में ही आएंगे तो राजयोग बनेगा, लक्ष्मी योग बनेगा, केंद्र त्रिकोण राजयोग बनेगा। अच्छा है, यहाँ पे उच्च के भी हो रहे हैं, ये और भी अच्छा है। कोई पाप प्रभाव नहीं है, किसी दुष्ट ग्रह का प्रभाव नहीं है। तो हफ्ते का अंतिम भाग कहीं ना कहीं आपके लिए सबसे अच्छा जाएगा। क्रिएटिविटी रहेगी, अच्छे अच्छे ख्यालात आएंगे, अच्छे अच्छे थॉट्स आएंगे, अच्छे अच्छे आइडियाज़ आएंगे। चंद्रमा यहाँ से लाभ स्थान को भी देख रहे हैं और आपके केंद्र के स्वामी भी, यानी कि बिजनेस में स्पेशली आपको बहुत लाभ हो सकता है। तो हफ्ते का अंतिम भाग बहुत शुभता लेकर आ रहा है। नवामसा के अनुसार कोई कार्य अटक रहा था और यहाँ पे पूर्ण हो सकता है। एक मैच्योरिटी आपके पूरे व्यक्तित्व में दिख रही है। दशांशा, बहुत कुछ समझने का, सीखने का मौका मिलेगा करियर में और बिजनेस में। लव लाइफ, <clears throat> यहाँ पे थोड़ा अपने पार्टनर की फीलिंग्स को वैल्यू दीजिएगा। हो सकता है आप सब कुछ ठीक करें लेकिन वो इमोशनल लेवल पर कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम दिख रही है। क्यों? क्योंकि आप समझ नहीं पा रहे। समझने का प्रयास कीजिए। वैवाहिक जीवन, अगर अपने लाइफ पार्टनर के साथ कोई छोटी मोटी आउटिंग पे जाने का मौका मिलता है, भले डिनर हो जाए, वहाँ पर जाने का कोशिश कीजिएगा, क्योंकि एक चेंज डिमांड कर रहा है टाइम। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा नेगेटिव समय है, आ, क्योंकि आपका मन आपके नियंत्रण से बाहर रहेगा। सेहत के अनुसार आपको हड्डियों की प्रॉब्लम, जोड़ों का दर्द तंग करेगा, पेट की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में पुनः लाभ स्थान आपका स्ट्रांग है, तो ये हफ्ता कहीं ना कहीं बहुत लाभकारी आपके लिए मनी के टर्म्स में, पैसों के टर्म्स में हो सकता है। उपाय के स्वरूप में शनि चालीसा का तीन बार पाठ करना। चलते हैं कुंभ यानी कि Aquarius की तरफ। आपके लिए चंद्रमा बारह तारीख को आपके दूसरे भाव में आ जाएंगे। सुबह के नौ बजे के आसपास ये होगा। और चौदह तारीख सुबह के ग्यारह बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का दूसरे घर में आना अच्छा ही होता है। यहाँ पर चंद्रमा आपके लिए क्योंकि छठे घर के स्वामी हैं, अटका हुआ कोई पैसा आ सकता है, कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। राहु भी दूसरे घर में अच्छा प्रभाव देते हैं धन के मामले में, और चंद्र राहु की युति भी दूसरे घर में धन के लिए एटलीस्ट अच्छा प्रभाव दे सकती है। प्रॉब्लम आती है वाणी पर, क्योंकि वाणी के स्थान में चंद्र राहु की युति वाणी में कंफ्यूजन क्रिएट करती है, यानी कि आप बोलेंगे कुछ और उसका मतलब कुछ और निकलेगा। और कुटुंब स्थान भी है, यानी कि घर में भी किसी को बीमारी हो सकती है और आपकी वाणी के कारण घर में थोड़ी सी लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। तो धन के लिए, भौतिक जीवन के लिए अच्छा समय है, लेकिन वाणी पर अगर नियंत्रण रखेंगे तो आपके लिए, आपके परिवार के लिए कहीं ना कहीं बहुत अच्छा होगा। क्योंकि राहु दूसरे घर में अचानक से धन देते हैं और चंद्रमा छठे भाव के स्वामी है, तो कहीं पे पैसा आपने लगाया हुआ था जो मिल नहीं रहा था, या कहीं पे पैसा रुक गया था, अटक गया था, कोई फाइनेंशियल टर्म्स में आपका कुछ कार्य अटक रहा था, तो यहाँ पर उसके संबंध में कुछ अच्छा आपको प्राप्त हो सकता है। नवामसा के अनुसार सब ठीक है, लेकिन बस जैसा नवामसा भी कंफर्म करिए, ज़्यादा मत बोलिएगा। दशांशा, कार्यक्षेत्र हो या बिजनेस, पैसा आएगा लेकिन खर्चे बढ़ सकते हैं बिजनेस में, और जो लोग जॉब करते हैं उनके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर ज़्यादा हो सकता है। लव लाइफ में स्ट्रेस ज़्यादा दिख रहा है। वैवाहिक जीवन अगर प्रॉब्लम चल रही है तो गाइडेंस लीजिएगा बड़ों से। आजकल तो प्रोफेशनल हेल्प भी अवेलेबल है, तो किसी काउंसलर से भी बात कर सकते हैं अगर प्रॉब्लम चल रही है तो। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा अपने आप को फ्लेक्सिबल रखिएगा, जैसा समय बदल रहा है उसके अनुसार अपने आप को बदलिएगा। सेहत, नसों की प्रॉब्लम और दांतों की प्रॉब्लम, आंखों की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है। कार्यक्षेत्र में बिजी काफ़ी रहेंगे। चौदह तारीख सुबह के ग्यारह बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके तीसरे भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे गुरु के साथ मेष राशि में, और सोलह तारीख दिन के तीन बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। सूर्य भी तेरह तारीख को ऑलरेडी एक दिन पहले आपके लग्न में आकर विराजमान हो जाएंगे। तो चंद्रमा का तीसरे घर में आना अच्छा ही होता है, क्योंकि चंद्रमा एक उपचय स्थान के स्वामी है, एक उपचय भाव में जा रहे हैं, यानी कि जीवन आगे बढ़ेगा, जीवन की गति आगे बढ़ेगी। वैसे भी चंद्रमा का गोचर तीसरे घर में जीवन की गति को आगे बढ़ाता है। गुरु के साथ है यहाँ पर, और गुरु कहीं ना कहीं आपके लाभेश हैं, धनेश हैं, तो तीसरे घर में चंद्रमा से उनकी होती धन प्राप्ति, अपने प्रयासों से धन प्राप्ति प्राप्ति या एटलीस्ट फाइनेंशियल इनकम ग्रो करने की अपॉर्चुनिटी बना सकता है। साहस रहेगा, उत्साह रहेगा, सकारात्मकता रहेगी कि जो ग्रहण दोष था इसका प्रभाव भी कम खत्म हो जाएगा। शनि की दृष्टि विषयोग अवश्य बनाएगी, लेकिन शनि लग्नेश है, चंद्रमा की स्थिति ठीक है, गुरु के साथ बैठे हैं, मंगल भी देख रहे हैं, तो मंगल क्योंकि आपके दसवें घर के स्वामी है, मंगल तीसरे घर के ही स्वामी है, तो वो भी कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन देंगे क्योंकि उन्हीं की राशि में चंद्रमा बैठे हुए हैं।
तो इस शनि के विष दोष का भी कोई बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव यहाँ पर नहीं पड़ेगा। तो हफ्ते का ये जो मध्य भाग है आपके लिए अच्छा है, अच्छा दिख रहा है। नवांशा के अनुसार जो भी यहाँ पे प्रॉब्लम होगी अपनी बनाई हुई होगी, यानी कि जल्दबाजी के कारण, ओवर एक्साइटमेंट के कारण प्रॉब्लम होगी। दशांशा कार्यक्षेत्र बिजनेस दोनों में ही बहुत अच्छा समय है। लव लाइफ समय के अनुसार चीज़ों को बढ़ने दीजिएगा, जल्दबाजी में प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। वैवाहिक जीवन शांत रहने का है, कम कम बोलने का है। स्टूडेंट्स थोड़ी सी क्रिएटिविटी लाइए अपने पढ़ने के तरीकों में। सेहत के अनुसार गले के रोग, थायराइड संबंधित रोग और इन्फ्लेमेशन तंग करेगा। सर्वाष्टक में आपका पुनः दसवां घर बली है। जो लोग अपने कार्य क्षेत्र में कुछ नया करने का अवसर ढूंढ रहे थे उनके लिए कोई नई अपॉर्चुनिटी अवश्य यहाँ पर आ सकती है। जॉब चेंज की नहीं बात करा कि आप चाहते थे कोई आपको नया काम मिले, कोई नई रिस्पॉन्सिबिलिटी मिले, उनके लिए समय ही अच्छा रहेगा। <clears throat> सोलह तारीख दिन के करीबन तीन बजे चंद्रमा आपके चौथे भाव में आ जाएंगे वृषभ में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का चौथे भाव में आना कारको भावनाशाय दोष उत्पन्न करता है। उच्च के अवश्य है लेकिन वो कारको भावनाशाय दोष रहेगा। माता जी की सेहत, अपनी इमोशनल सेहत, अपनी पर्सनल लाइफ, इन सभी का ध्यान दीजिएगा। लेकिन क्योंकि चंद्रमा उच्च के हैं तो प्रॉपर्टी खरीदने के योग बन रहे हैं। यहाँ से उच्च के चंद्रमा दसवें घर को देखेंगे, यानी कि कार्य क्षेत्र में भी कुछ अच्छा करने का अवसर यहाँ पर मिल सकता है। आ, बस थोड़े से सेंसिटिव रहेंगे, इसलिए अपनी वाणी पर कंट्रोल, क्या बोलने वाले हैं उससे पहले बहुत बार सोचिएगा कि इसका प्रभाव क्या पड़ सकता है। नवामसा सरकारी कार्य अटक रहे थे उसमें यहाँ पर कुछ ना कुछ लाभ मिल सकता है, या फिर कोई भी ऐसा कार्य जिसमें लीगल कुछ है उसमें चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। दशांशा कार्य क्षेत्र में सब ठीक है, लेकिन अपने भोलेपन का फ़ायदा ना उठा दें। ये वो समय है जब आपके भोलेपन का कोई फ़ायदा उठा सकता है। लव लाइफ बहुत अच्छे दिख रहे हैं सब कुछ। वैवाहिक जीवन, अपने लाइफ पार्टनर को समझने का मौका मिलेगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, मन से बहुत परेशान रहेंगे, इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पर दिख रही है। सेहत के अनुसार कफ रोग बने रहेंगे, खांसी जुकाम आदि आपको उसकी प्रॉब्लम हो सकती है और नसों की प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान फिर से बली है। कार्य क्षेत्र में इस पूरे हफ्ते में चमक कर उभर कर सामने आने का अवसर आपको मिल सकता है। उपाय के स्वरूप में शनि चालीसा का तीन बार पाठ करना है। चलते हैं मीन यानी कि Pisces की तरफ। आपके लिए चंद्रमा आपके लग्न भाव में प्रवेश कर जाएंगे बारह तारीख के सुबह नौ दस बजे के आसपास, और चौदह तारीख सुबह के ग्यारह बजे तक यहीं पे उनका गोचर रहेगा। चंद्रमा का लग्न भाव में आना अच्छा ही होता है, क्योंकि आपके पंचमेश हैं, लग्न में आएंगे तो राजयोग त्रिकोण रा, केंद्र त्रिकोण राजयोग लक्ष्मी योग सब बनाएंगे, तो हफ्ते का शुरुआती भाग अच्छा है। थोड़ी सी प्रॉब्लम है राहु चंद्र की युति ग्रहण दोष बनाती है और लग्न में लग रहा है, यानी कि थोड़ा सा ओवर थिंकिंग। वैसे भी मीन वाले ओवर थिंकर्स होते हैं। चंद्रमा पंचम के स्वामी है जो क्रिएटिविटी तो दिखाता है लेकिन ज़्यादा सोचना भी दिखाता है, और राहु तो हर चीज़ को एक्सपेंड करते हैं।
तो यहाँ पर ओवर थिंकिंग कारण अपनी प्रॉब्लम को बढ़ाएंगे, तो ज़्यादा ना सोचें, जैसा चल रहा है वैसा चलने दें। आ, समय ठीक है। राहु आज के टाइम में मैं बता ही चुका हूँ कई बार कि आज के टाइम में सबसे तेज़ सफलता देने वाले ग्रह हैं, तो वो लग्न में है, चंद्रमा पंचमेश है, ये एक तरह सा राजयोग है। लेकिन ओवर थिंकिंग करना शुरू करा तो जहाँ पे काम बन भी रहे होंगे वहाँ पे बिगड़ना शुरू हो जाएंगे। तो समय ठीक है, बस ज़्यादा नहीं सोचना। नवामसा सब कुछ ठीक है, भौतिक जीवन में भी सुख, सुख दिख रहा है, इवन मेटलिस्टिक और इवन प्रोफेशनल लाइफ में भी, बिजनेस में भी यहाँ पे आपको कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है। लव लाइफ, सॉरी दशांशा कुंडली के अनुसार कार्यक्षेत्र हो या बिजनेस हो, दोनों में ही डिले कुछ मत कीजिएगा, काम को समय के अनुसार ही करिएगा। लव लाइफ यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम ये दिख रही है कि ओवर थिंकिंग के कारण, जैसा मैंने कहा शुरू में कि ओवर थिंकिंग दिख रही है, उसके कारण ही दोनों के बीच में प्रॉब्लम आ सकती है। वैवाहिक जीवन में भी झगड़े थोड़े दिख रहे हैं। स्टूडेंट्स कुछ नया सीखने को मिलेगा। सेहत, एंग्जाइटी, स्लीप डिसऑर्डर, रक्त विकार, सर्वाष्टक भाग्य स्थान बली है तो ये अच्छा है। जब भाग्य स्थान बली होता है तो जीवन में कुछ ना कुछ अच्छा अवश्य होता है। और लग्न में चंद्रमा है, यानी कि कुछ इंपॉर्टेंट कार्य की शुरुआत हो सकती है। चौदह तारीख दिन के ग्यारह बजे चंद्रमा, दस दस से ग्यारह के बीच में चंद्रमा आपके दूसरे घर में आ जाएंगे, मेष में। और सोलह तारीख दिन के तीन बजे तक यहीं पर रहेंगे। सूर्य भी कहीं ना कहीं तेरह तारीख को एक दिन पहले ऑलरेडी बारहवें घर में आपके आ चुके होंगे। तो चंद्रमा का आ, दूसरे घर में आना हमेशा अच्छा ही होता है, मैं बताता हूँ। यहाँ पर तो लग्नेश गुरु के साथ भी हैं, एक तरह से केंद्र में है, दोनों साथ में बैठे हैं, तो गजकेसरी योग भी बना। आ, और यहाँ पर लक्ष्मी स्थान के स्वामी धन स्थान में, यानी कि धन प्राप्ति के मौके मिलेंगे, आइडियाज आएंगे, भौतिक जीवन आगे बढ़ेगा। दूसरा भाव कुटुंब स्थान है, वहाँ पे आपके दसवें भाव के स्वामी लग्न के स्वामी बैठे हैं चंद्रमा के साथ, यानी कि करियर में भी अच्छा होगा, पर्सनल लाइफ में भी अच्छा होगा। आ, क्योंकि ये धन स्थान है और गुरु अपने आप में भाग्य और धन के कारक हैं, तो भाग्य के कारण आपको धन प्राप्त होगा। तो बहुत अच्छा समय आपके लिए हफ्ते का बीच का भी दिख रहा है। जहाँ तक नवामसा की बात है, पैसा कहीं पे लगाइएगा मत अचानक से। और दशांशा कार्य क्षेत्र हो या बिजनेस, दोनों में ही जैसा मैंने कहा बहुत अच्छा समय दिख रहा है। कुछ नया करने का अवसर, अचानक से धन का प्राप्ति, धन का लाभ हो सकता है। लव लाइफ, और इस समय को बहुत सरलता से बिताना है, जैसा चल रहा है वैसा चलने देना है, कुछ भी अलग कुछ भी नया नहीं करना। वैवाहिक जीवन, पुरानी बातों पर लड़ाई झगड़े होंगे तो उसको अवॉइड कीजिएगा। स्टूडेंट्स, ये दिखा रहा है कि थोड़ा सा क्रिएटिविटी लानी पड़ेगी अपने जीवन में, तभी कुछ ना कुछ अच्छा हो पाएगा, वरना चीज़ें बहुत स्टैग्नेट सी दिख रही हैं। सेहत के अनुसार आंखों, दांतों के रोग, इन्फ्लेमेशन, लिवर की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक में पुनः भाग्यस्थान बली है, तो बता रहा है कि भाग्यस्थान बली है, धन स्थान में चंद्रमा है, भाग्य साथ देगा धन प्राप्ति के लिए बहुत हद तक। सोलह तारीख दिन के तीन बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके तीसरे भाव में आ जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का तीसरे घर में आना कहीं ना कहीं अच्छा होता है, विशेष होता है। चंद्रमा आपके यहाँ पे जब आएंगे तो उच्च के हो जाएंगे और चंद्रमा अपने स्थान से भी ग्यारहवें में जा रहे हैं, यानी कि लाभ होगा अपने आइडियाज़ के कारण, अपनी सोच के कारण। दूसरा, यहाँ पे चंद्रमा आते हैं तो गति प्रदान करते हैं जीवन को, उत्साह देते हैं, नए नए आइडियाज़ देते हैं, स्किल्स आपकी काम आती है और यात्रा के योग भी बनते हैं। तो ये समय दिखा रहा है कि आपके जीवन की यात्रा भी आगे बढ़ेगी और क्योंकि चंद्रमा यहाँ से धर्म के स्थान को देख रहे हैं तो किसी धार्मिक जगह पर भी जाने का अचानक से आपको अवसर प्राप्त हो सकता है। भाग्य का पूर्ण साथ यहाँ पर भी मिलेगा। नवांशा के अनुसार भ्रम दूर होंगे, कंफ्यूजन दूर होंगी। दशांशा के अनुसार कार्यक्षेत्र में प्रेशर बढ़ेगा, वर्क स्ट्रेस बढ़ेगा, बिजनेस में भी थोड़ा सा काम ज़्यादा रहेगा। लव लाइफ सब ठीक दिख रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। यहाँ पर अपने पार्टनर के इमोशंस पर ध्यान देना है, उनकी एक्सपेक्टेशंस पर ध्यान देना है। वैवाहिक जीवन <clears throat> ठीक है, अगर झगड़े चल रहे थे तो चीज़ों को सुलझाया जा सकता है। स्टूडेंट्स ओवर एक्साइटमेंट के कारण अपनी प्रॉब्लम्स को बढ़ाएंगे। सेहत के अनुसार गले के रोग और जोड़ों का दर्द तंग करेगा। सर्वाष्टक में पुनः आपका भाग्य स्थान बली है। पूरे हफ्ते भाग्य स्थान का अत्यंत बली होना, यानी कि यह हफ्ता भाग्य का साथ बहुत मिलने वाला है और इसके कारण जीवन एक नया रास्ता भी ले सकता है, जीवन में एक नई डायरेक्शन भी आपको दे सकता है और कई अटके हुए कार्य भी पूर्ण हो सकते हैं। उपाय के स्वरूप में आपको शिव चालीसा का तीन बार पाठ करना है। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आए। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।